पाकिस्तान से सती सीमा पर सुखोई और जगवार जैसे वायू सेना के लड़ाकू विमानों ने यहां पर अपना दम दिखाया और हाईवे पर लेंडिंग की और इस दोरान केंडरे मंतरी नितिन गटकरी रक्षा मंतरी राश्रा सिंग भी मौजूद रहे खास बात यह है कि दोनों ही मंतरियों ने वायू सेना के स्पेशल विमान से इसी एयर स्ट्रिप पर लेंडिंग की थी ऐसे में भविशे में सामरिक रूप से भीज की काफी एहमियत होगी और हाईवे पर इस तरह की एस्ट्रिप की कई एहम भूमिकाएं होती हैं बता दे कि यहाँ पकरीर चार एरक्राफ्ट को पार्क करने की सुविदा भी होगी तो ऐसे में तस्वीरे देख सकते हैं लेंडिंग फील्ड का जो है उद्खाड़न किया गया है और अब सड़क पर ही विमान जो है वो तर सकेंगे कॉंग्रेस के पूर वध्यक्ष और सांसर राहूल गांदी कुर्वाग को जंबू पहुंचे हैं बता दें जहां राहूल गांदी माता वैशों देवी मंदिर में दर्शन करने वाले हैं और फिर यहाँ पर ही पूरूरू किंगे और इसके बाद राहूल गांदी जंबू कश्मी के कॉंग्रेस कारेकरताओं के साथ मुलाकात भी करेंगे आपको बता दें कि पिछले कुछ वक्त में कॉंग्रेस सांसर राहूल गांदी का मंदिरों में जाना चर्चा का विशे बना हुआ है था ऐसे में गुजरात चुनाख के दौरान भी शुरू हुआ यह सिलसिला लगातार जारी है वह गुजरात का सोमनात मंदिर हो या पिर कई अलग-अलग मंदिर तब राहूल गांदी ने चुनाख के इस दौरान इनका दौरा किया था अभी हाली में राहूल गांदी ने अपने जम्मु कश्मीर दौरे के दौरान भी खीर भवानी मंदिर का भी दोरा किया था और वहां पर माथा भी चेका था ऐसे में राहूल गांधी से तर कॉंग्रस महास्चे प्रियंकांधी वाथरा भी अपने राजनेतिक दोरे से इतर मंदिर में माथा टेक्ती नसराई थी सम्चुनाव के दोरान भी कामख्या देवी मंदिर हो या पर उतरप्रदेश के दोरे के वाक्तवार नसी का काशिव विश्रुनाथ मंदिर हो या बता दें के और मंदिर हो यहाँ पर प्रियंका गांधी बॉटरा ने भी इन जगाहों पर मत्था जेका था और अब राहुल गांधी जम्मू में मातवैशुन देवी के दर्शन करने के लिए पहुंच चुके हैं तो तस्वीरे देख सकते हैं राहुल गांधी जिस तरह से जब जम्मू पहुंचे तो स्वागत जो है उनका फूलों से किया गया लोगों में उत्सा जो था वो काफी दिखाई दिया कारेकरता जो थे वहाँ पभारी संख्या में उनके स्वागत के लिए पहुंचे हुए थे अंबेटकर नगर में बीती शाम अग्यात कारणों से हुए धमाके से एक मकान की च्छा तोड़ गई जानकारी के हुताबे के धमाका जिले के भीती थाना श्वेत्र के क्राम खोटिया निवासी अब्दुल जफार के घर पर हुआ और ये धमाका इतना जूर्दा था कि इसकी आवाज कई किलोमीटर दूर तक सुनाई थी महीं इस मामले में बता दे रात को ही साज़िश रचने की आश्रंका जो है वो जताई जा रही है और इसे में संदिक धमाके में महिला गंफी रूप से खायल हो कई है जिस सेपस्ताल में भर्ती करा दिया गया है मुई गाओं के रहाईसरी इलाके के बीच और बीच हुए इस धमाके से आसफास के इलाके में दहशत का माहल बन गया है मुई पोलिस के मताबिक ये घटना परठाकों के फटने से हुई फिलार पोलिस मामनों की जासपरताल जो है वो कर रही है तुम्बेट का नगर करे पूरा मामला है जहां पर बता दे कई किलोमीटर तक इस नमाके की आवास सुनाई थी और अग्यात कार्णू से हुए धमाके में मकान की च्छत उड़ गई जिसकी वज़ा से एक महिला जो है वो घायल हो गई है तुम्बेट के ग्राम खुजिया में आज साम 6 वजे अब्दुल जब्बार के मकान में जो स्पोर्ट हुआ है इसमें एक महिला घायल हुई है इस सुचना पर थाने के पुलिस, फायर बिगेट की गाड़ी और अनधिकारी गण भी मौके पर है गहाँ वालों से जानकारी करने पर प्राप्त हुई है कि इनके पास पठाके का लाइसेंस है अब यहाँ पर कैसे इसको रखे हुए थे सम्मन्द में इसकी जानकारी की जा रही है जाच करने पर अनमित्ता पाए जाने पर इनके बिदुत रुदिक कारवाई की जाएगी चली अमबेड कर नगर से हमाई संबाद अता आश्वराम वर्मा हमासा जुड़ चुके हैं आश्वराम क्या ये पूरा मामला है और क्या कोच अपडेट है आश्वराम क्या इस बात की पुष्टी हो चुकी है क्या विस्पोर्टक समान से ही ये जो धमाका हुआ है वो हुआ है ये जो है ये वो दुकी जहां पर किस पूर्टक हुआ है वो जो है लाइसंस होल्डर से ये पठाके बाराने के पाद लाइसंस था इस वज़ा से इनके साथ ये समान कमागी पूर्टक रहते थी इनके पास तो लेकिन आश्राम उसके बाद भी कारवाई क्यों नहीं की गई है और ऐसे में देखी रियाईशी इलाका है लोग बाग रहते हैं घर आसपास है फिर इस जगा पाप अथा के बनाने का काम क्यों किया जा रहा है प्रसाथन की जो है यह उदा देंता है कि लाइशन्स ओल्डर को जो है इसके कोई निग्राजी नहीं करते कि क्या करें वहादा है कि इसमें पर प्रसाथन जाटना हो चुके है अब प्रसाथन जाजना जाज चुका है लेकिन अब देखना यह है तो अब तक क्या कुछ इस मामले में कारवाई की गई है और नहीं की गई तो पुलिस प्रसाशन काधिकारियों का क्या कुछ कहना है बिलकुल आशराम और आकरी यह जानना चाहूंगे आकरी सवाल में के जो घायल है महिला और बच्ची उनकी हालत अभी कैसी बनी हुई है लेकिन इस तरीके से यह घमाता हुआ है उससे उस गाओं की आवादी में आपको दो बहुत जड़े और पहने से हुए है इस तरीके से तुना बित्ती अगर होगी तो फिर जड़ा बढ़ा आता हो सकता है जी चलिया अश्राम का बहुत बहुत शुक्रेस समाम चानकारी के लिए तो अमबेट करन अगर का पूरा मामला है जहां पर अग्यात कार्णों की वज़ा से पठाके बनाने के चलते जो है यह बारूद वहाँ पर था और धमाका हो गया जैसे में इस मकान की छट जो है वो उड़ गई और एक महिला और एक बच्ची घायल बताई जा रही है वही पुलिस के उताविक यह घटना पठाकों के फटने से हुई है और साथी पुलिस जो है भी भी जांश परतार इस पूरे मामले में कर रही है पत्यपुर के हत्गाउन थाना के महमत पुर गाउ में उस वक्त हरकम मच गया जब बकरी चलाने गए दो मासून तालाब में जूप गए जिसके बाद जैसे तैसे ग्रामिरों ने एक मासूम की जान तो बचा ली जबकि दूसरे मासूम की तालाप में ढूपने से मौत हो गई वहीं ग्रामिरों की सूचना पर मौके पर पहुंची पुलिस ने मासूम की शब को पोस्ट मौटम के लिए भेज दिया है तो फतेपुर की ये पूरी खटना है जहां पर दो मासूम बकि चलाने की लिए गए थे लेकिन उसी दौरान दोनों मासूम तालाप में ढूप गई एक को तो ग्रामिरों ने सूचबूच से बचा लिया लेकिन दूसरे को बचा नहीं पाए जिसकी वज़ा से डूबने से उसकी मौत हो गई खबर गाजीपूर से है जहां शिकायत करता के शिकायत पर बुद्वार को जिला प्रसाशन बिर्नो थाना श्यत्र के बुद्वपूर नहर के पास अतिकरमन हटाने पहुँचा सबसे आशर्य की बात तब हुई जब शिकायत करता खुद नहर की जबीन पर अतिकरमन की हुए था और उसके बाद प्रसाशन ने जेसीबी द्वारा शिकायत करता द्वारा बनाय गए मकान को भी धुस्त करा दिया इस दोरान कई थानों की पोर सुरक्षब ववस्ता के सक मौजून रही बता दें कि शिकायत करता बुदूपूर निवासी चरंदन ग्यादव ने जिले के अधिकारियों सहेत मुखे मंतरी पोर्टल पर भी शिकायत की थी कि नहर के पास लोग अतिकर्मन जो है उन्होंने किया हुआ है जिसके बाद प्राप्त शिकायत का बुदूपूर को जिला प्रसाशन पुलिस बल के साथ अतिकर्मन हटाने वहाँ पर पहुंचे थे इसी बीच तब अप्रतफरी मच गए जब एक यूवर्ट जलस्माधी लेने के बीच नहर में कूद कया यूवर्क का कहना था कि शिकायत करता दोरा खोट नहर की समीन अतिकर्मन कर मकान बनवाया गया है और अगर प्रसाशन शुकायत करता से जमीन अतिकर्मन मुक्त नहीं करवाता है तो वो जल समाती ले लेगा इसी दौरान एक अन्य यूवक भी नहर में कूत गया जिसके बाद आनन फानन में लोगों ने यूवकों को भाड निकाल लिया फिलाल प्रसाशन की इस अतिकर्मन खटाने की कारवाई जो है पोल लगातार जारी है यहां परशाशन की करवाई कर रहे हैं किसी के दबाम है हम नहीं करवाएंगे एक तरफ 27 या 27 मीटर या 27 जो हमने लाप दिया है यहां पर आई जारस में और मानने से जाह मतली कि यहां से पारवाई जाह पर दबातार जाहते हैं बुलंद शेहर में शेहर की जजर और गड़ा युक्ट सडको कुले का बुलंद शेहर के विपारियों ने सडको पर तंबू गार का जोड़दार पदर्शन किया है विपारियों का आरोप है कि सडक की बदहाल स्थिती के चलते आई दिन सडक पर हाथ से होते रहते हैं वहीं विपारियों की मांग है कि जर जर सडको की मरमत करवाई जाए और सडको के जिवाईडर हटाए जाएं इसलिए के साथ ही विपारियों ने मांग पूरी नहीं होने पर जिला प्रसाशन को आंदोलन की च्वितापनी भीती है बतारें कि नगर पालिका और कलेक्ट्रेट पर भी विपारियों ने विरोध प्रदशन किया है तो तस्वीर आप देख सकते हैं बुलन शेहर की जहां पर विपारियों ने विरोध प्रदशन किया है सडको की हालत को देखते हुए ये विरोध प्रदशन किया गया है तस्वीर आप देख सकते हैं पहाडों पर लगतार हो रही बारिश को चलते चात्रों का स्कूल जाना मुश्किल हो गया है जहां बीती रात तेज बारिश से नदी का पानी अच्छानक सडकों पर उतराया और सडक नदी में तब्दील हो गई जिसके बाद स्कूल जा रही चात्राय खंटों तक सडक पर खड़े रही और पानी कम होने का इंतिजार करती रही लेकिन सडक पर पानी का जलस्तर कम नहीं हुआ जिसके बाद चात्रों को वापस अपने खर की लोटना पड़ा वहीं किसानों की माने तो आए दिन पानी आने से किसानों की फसल चौपट हो चुकी है साथी किसान और रहगी जान जोखिम मिजाल कर सडकों को पार करते के लिए मजबूर है वहीं जिले के अफजलगर बनेरी शाहपुर जमाल इलाके का ये पूरा मामला बताया जा रहा है तो तस्वीरे देख सकते हैं किस तरह से शात्राइं जो हैं वो स्कूल जाने के लिए इंतिजार करती रहीं लेकिन पानी का सतर कम नहीं हुआ और ऐसे में वो स्कूल नहीं जा पाई वहीं किसानों के बात कर ली जाए तो किसान भी लकता हुने वारी बारिष के वज़़ा से परिशान है हैं बने नदी है यहाँ पर दिक्कत हो जाती है लोग को आने जाने में और intervention के स्कुलके बच्चे जाते हैं उपों के जीक दूम्निंटां से पानी चलता है काफी बाbayण करूप के अँगे इसलिकृत पानिया होती हैं महाबाप बच्चे को अकले नहीं बेज़ पाते हैं और उनके साथ आना पड़ता है उनका समय वरबाद होता है हम इसमें करना क्या चाहेंगे हर वर्स में ही हम अपनी लखनव सरकारता कभी भाग को हर बार सूचना देते रहते हैं समय समय पर सूचना देते क ये बंदा स्यतिक्रिस्त हो चुका और इस पर रहे करें और यह अधिकारियों सम्दीत अधिकारियों द्वारा क्या होता है थोड़ा बहुत काम करा दिया कुछ उधर करा दिया कि लेकिन कोई डंग से काम नहीं हो पाया लेकिन हमें यह अश्वासन दिया जाता है जूटा यहां पर तो आपके टैल लगवा देंगे, इसको हाइट बढ़ा देंगे, इसको बिल्कुल बढ़िया कर देंगे, ऐसा करा देंगे वैसा लेकिन आज तक यहां को दुनी यह से नहीं हो पहा है, थोड़ी बहुत मिटी कर रहा होता है, लेकिन इससे संतुष्ट जनक को कर रह हर बार हमें दोखा दिया जाता, और यह जो बंदा है है पूरा यहां से लगाका, पूरा च्छतिकरत हो चुका, जगा जगा पर पाणी रिसाव हो रहा है, यह लोग हमें गट्टे लगवाने का शुवासन दे रहे हैं अमबेटकर नगर के ऐसे इन इंटर कॉलेज में शिक्षकों ने जमकर धना प्रदर्शन दिया, जानकारी के मतावए कि शिक्षक वेतन ना मिलने से नारास होकर धरदे पर बैट कई थे दरसा सिक्षकों का आरूप है कि पिश्रे तीन महीने से उनने वेतन नहीं दिया गया है, जिसके चलते वो धरदे पर बैटे हैं, जानकारी के मतावए कॉलेज के प्रदान अचारे के पीच किसी बात को लेकर विबात चल रहा है, जिसके चलते बीते तीन महीनों से सिक्षक को उनका वेतन नहीं मिल पा रहा है, ऐसे में जुले के इंदरूपूर, आलापूरसेत, ऐसे इंटर कॉलेज का पूरा मामला है, तस्वीर आप देख सकते हैं कि सरा से तीन महीने से वेतन ना मिलने को लेकर सिक्षक जो हैं वो धरदे पर पैटे हैं और क्लास्रूम में बच संबल के थाना रजपूरा इलाके में गुरूहार सुबा पुलिस और बदमाशों के बीच मुटभेड हो गई और मुटभेड में 50,000 का इनामी बदमाश पुलिस की गोली लगने से खायल हो गया, वहीं एक पुलिस कर्मी भी मुटभेड में खायल हो गया है, बता दे मुट सजार रुपे का इनाम भी घोशित है, वहीं पुलिस लंबे समय से बदमाश की तलाश में जुटी हुई थी, मामले में स्पी चक्रेश मिश्रुन ने बताया है कि दिनेश यादव संभल जन्पत के टॉप 10 अपराधियों में नंबर बन का पराधि है, और गुरुआर पार रचपुरा पुलिस को उसके श्यत्र में खोने की सूचना मिली थी, जिसके बाद पुलिस ने उसकी घेरावदी शुरू कर दी थी और उसके बाद गंगा किनारे उसकी पुलिस से मुढ़ भीर हो गई, जिस तोरान उसे पैर में पूली लगने से वो खायल हो गया, आरोपी दो साल पहले हुई लूट के माबले में भी वांचिट चल रहा था, थाना रजपुरा के इंतरगत ये हरिवावाद बांध के पास में आज एक पुलिस मुढवेड हुई है, इसमें दिनेश कुमार जो पचास जार रुपे का इनामी था, इसके उपर डियाईजी साब दौरा इनाम घोशित किया गया था, हमारे जन्पत का टॉप 10 में नंबर एक का अपराधी था, इसको आज एसोजी की टीम और थाना रजपुरा की टीम के दौरा यहां पर चेकिंग लगाई गई थी, यह सूशना मिली थी, इदर से आ रहा है, इसको रोगने का प्रयास किया गया, तो इसके दौरा पुलिस पर फाइरिंग करके भागा, जवाबी में इसके पैर में बोली लगी है, यह घायल है, हमारा एक सिपाई भी घायल है, दोनों को उपचार के लिए अस्पताल भीजा गया है, इस अपराधी के विरुद बुलंचहर, अलीगर, संबल, वह अन्य कई जिलों में करी 25 पुराने अपराधिक मामले हैं, यह लूट के मा पिछले लगवग दो साल से चल रहा था, इसकी ग्रफतारी के लिए काफी प्रयास किये गए थे, एक महीने से टीम इसको पोज रही थी, और आज यह इस मुटवेड में ग्रफतार हुआ है, इसको माननी ने आया ले, पिजा जा रहा है, इसके पास से चोरी की एक मोटर पातान नसर आ रहा है, बता दें, खबर शहर के जुला स्वताल की है, जहां एमर्जनसी वार्ट में स्ट्रेचर ना मिलने से तिमादार अपने मरीज को उठा का इलाज के लिए ले जाने के लिए मजबूर है, इसका एक वीडियो भी शोशल मीडिया पर जब कर बारल हो रह है, तो सिदार्ट नगर का पूरा मामला है, यह तस्वीर भी आप देख सकते हैं किस तरह से एमर्जनसी वार्ट में स्ट्रेचर जो है, वो नहीं है, जिसके बाद मरीज के जो तिमादार हैं, बही मरीज को अपने हातों में उठा का ले जाने के लिए मजबूर है, आलाज क इसका वीडियो भी जो है, वो सोशल मीजिया पर वारल हो रहा है, तस्वीर आप देख सकते हैं बरेली के जल निगम कारयाले में तैनात करमचारी का लहू लुहान शब मिलने से खड़कम मच गया, करमचारी का शब जल निगम के कारयाले में ही मिला है, ऐसे में करमचारी की मौत गोली लगते से हुई है, और मामले में मिम्रता के परिजवन हत्या का आरोप दगा रही है जबकि जल निगम के अधिकारी इसे खुदखुशी बता रही है फिलाल पुलिस जाच में जुच गई है और शब को पुसमाटम के लिए भेज दिया गया है तो बतादे परेली का पूरा मामला है जहां पर जल निगम के करमचारी का शब मिलने से हरकम मच गया और ऐसे में शब जो है वो गोली लगा हुआ मिला है किसने गोली मारी है क्या पूरा मामला था विस बात की कोई भी जानकारी नहीं मिली है लेकिन पुलिस जो है पूरे मामले में चान बीन कर रही है कि लिए जिनकी अभी अपने आपको जो उन्होंने शूट कर रहा है वो हमारे यहां पर नियमित कर्मिटारी फील्ड जुनियर फिटर के पर यहां पर कारे रखते हैं का यूचा जाचि लगबद्रेश्ट अंचिस श्करोंम गांते हैं आप crazy यहां मेंचाथ कि आसकाचर ऑलुर्पर तो तब से वो मतलब गए बाइध रेकियोए वाले स्टाफ है हमारे तो फील्डी वाले स्टाफ जो है कि यह वो ऐत वह तो आप काम करने लेक तो थी नहीं ज़ाने तक उने का प्रशनnahme कि वो क्यों आये मुझे बताया जार्यार जारा कि मेरे से मिलनी आइते तो यह क्लास्मियां सी बात है कि यहां का मैं मुख्या हो तो मेरे से मिलनी किसी भी टायप़े कोई आ सकता ह। लेकिन वो मेरे पास ना आकर उन्होंने वहां ये जो घटना घटी उन्होंने ये कदम क्यों उठाया इस की विशे में कहा पाना बहुती मुश्किल है लाद किसी प्रकार का था ही नहीं इनके आफिस में किस्ते बहुत रेशन चल लएँ ये सब जानकारी अब है और ओधिस रहले के आपने आधर दूर क्वरादी कि आपने डिना करें रहे हैं कि कि हम नहीं आए तब तक आपने बाड़ी स्पोर्ट से कर उठाई जगे से उठाई क्यों हमें तिखाओ इसलिए इस प्रक्टर से जहमा गेमी हुई आपको बताना चाहूंगा यह जल नेगम कर्मी इनका नाम गुलावरा है ता इनका एक कमरे में अच्छ भाड़ा मिनास है वहां करने कि अचनका भी जटाई जा रही है और इस प्रक्टर नेखी अपने अचनियाब पर देख्जिए तक इसलिए ज़िए तक इल्टर इसलिए मामले में क्या कुछ कारवाई की जा रही है तो परिवार का क्या कुछ कहना है क्या किसी से पुरानी रंजिश्टी या फिर परिवार क्या कुछ कह रहा है पूर पर कहना है कि कोई लंगी तो इनकी नहीं थी लेकिन आप पर भी परिवार को धर है कि तहीं नहीं स्केजिय अश्ण कर देपा रहे हैं जो जल निगम के करमचारी का शब जो है वो लहू लुहान मिला है और ऐसे में शब को कूली भी लगी है हाला कि अभी तक जानकारी नहीं मिल पाई है कि कूली किसने मारी क्या ही पूरा मामला था लेकिन पोलिस ने जो है पोस्ट मॉल्रम के लिए शब भेजिया है और जाच पोलिस कर रही है इसी के साथ इस बुलेटिन में फिलाग लेतना ही आप देखते रहें निउस वाल इंडिया